How to fix Imo all problem. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यदि आपका ईमो जो है यहाँ पे ईमो अकाउंट, यदि ये आपका एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है या फिर काम नहीं कर रहा है या फिर अनफॉर्चुनेटली स्टॉप बताता है या फिर दोस्तों इसके रिगार्डिंग जितना भी प्रॉब्लम है उसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon भी दबा दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारा ईमो में जो है बहुत सारे प्रॉब्लम्स हमें फेस करने के लिए मिलता है, जैसे कि अनफॉर्चुनेटली स्टॉप या फिर ओपन नहीं होता है या फिर काम नहीं कर रहा है या फिर जितना भी प्रॉब्लम आता है आपका कैमरा से रिगार्डिंग, इसका कॉलिंग से रिगार्डिंग, वॉइस से रिगार्डिंग, जो भी आपका प्रॉब्लम है इसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैं आपको कम से कम तीन सॉल्यूशन बताऊंगा जिसकी मदद से आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होगा। सबसे पहला जो है बेसिक रहेगा आपका, प्ले स्टोर पर आपको जाना है और यहाँ पे आपको ईमो सर्च करना है। ईमो सर्च करने के बाद में आपको चेक करना है कि यहाँ पे अपडेट आया है कि नहीं। यदि अपडेट आया है तो आपको इसे अपडेट कर लेना है, क्योंकि दोस्तों देखिए कभी-कभी हम अपनी ईमो को अपडेट नहीं करते तो इसी वजह से जो है हमारे मोबाइल में वो कंफर्टेबल नहीं होता है और उसकी वजह से हमें जो है बहुत सारी चीज़ों में जो है हमें प्रॉब्लम्स आते रहता है। ठीक है, तो, तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते रहता है, तो हमें क्या करना है, हमें सिंपली अपडेट कर लेना है और अपडेट करने के बाद में एक बार चेक कीजिएगा आपका ईमो काम करता है कि नहीं। काम करता है सही बात है, काम नहीं करता है कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या करना है, सेकेंड्स आपको सेकेंड आपको जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे। अभी सेटिंग्स पे जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको एकदम नीचे आना है और यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट पे जाना है। देखिए दोस्तों हो सकता है कि आपके मोबाइल में ऐप मैनेजमेंट ना हो कि इंस्टॉल्ड ऐप्स, एप्लीकेशन मैनेजर इसके नाम से भी शो कर सकता है। ठीक है, तो कंफ्यूज होने वाला बात नहीं है। तो यहाँ पे आने के बाद में आपको ईमो ढूंढ लेना है। ठीक है, ईमो के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्टोरेज यूसेज पे जाना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली क्लियर डाटा में क्लिक करना है, इसे क्लियर कर देना है। ठीक है, तो इसे क्लियर करने के बाद में आपको बैक जाना है, परमिशन पे जाके ये सारा परमिशन आपको अलाउ कर देना है। ये अलाउ करने के बाद में दोस्तों आप अपना मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए और अपना ईमो अकाउंट को, ईमो ऐप को खोलिए। खोलने के बाद में लॉगिन कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। यदि फिर भी आपका ईमो में प्रॉब्लम हो रहा है और यदि फिर भी आपको प्रॉब्लम होता है, काम नहीं कर रहा है, तब लास्ट ऑप्शन है आपके पास, सेटिंग्स पे चले जाइए और यहाँ पे एकदम नीचे आके आप ढूंढिए अबाउट फ़ोन या फिर सॉफ्टवेयर अपडेट, दोनों के नाम से शो होगा। सॉफ्टवेयर अपडेट डायरेक्ट मिल रहा है तो वहीं पे क्लिक कर लीजिए, वरना आप अबाउट फ़ोन में जाके सॉफ्टवेयर अपडेट चेक कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर अपडेट में जाने के बाद में यहाँ पे आपको चेक करना है कि सॉफ्टवेयर अपडेट आया है कि नहीं। यदि सॉफ्टवेयर अपडेट यहाँ पे आया है नया वर्जन, तो आपको ये जो है इंस्टॉल्ड कर लेना है, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। कभी-कभी क्या होता है कि ईमो जो है, ईमो टीम जो है वो अपने एप्लीकेशन में नए एंड्रॉयड वर्जन के लिए जो है अपडेट लाते रहता है। तो यदि आपके मोबाइल में नए एंड्रॉयड वर्जन जो है, नया एंड्रॉयड वर्जन अपडेट नहीं है, तब क्या होता है कि आपका जो ईमो ऐप है वो मिसबिहेव करेगा और बहुत सारे फंक्शंस जो है सही से काम नहीं करेगा। तो इसलिए आपको ये डाउनलोड कर लेना है। ये डाउनलोड करने के बाद में आपका फ़ोन ईमो का जितना भी प्रॉब्लम हो वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.